हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? तो भाई ये है ford की रेंजर और ford की endeavour की तरह इसे भी चेन्नई में स्पॉट किया गया है। तो एवरेस्ट यानी endeavour आ रही है फॉर्च्यूनर के अगेंस्ट और ये रेंजर आ रही है हाइलक्स के अगेंस्ट। तो भाई बाहर के देशों में ford के पिकअप ट्रक और एसयूवी को शाहरुख खान और सलमान खान मानते हैं और इंडिया में भी शाहरुख खान और सलमान खान ही मानते हैं, लेकिन बॉलीवुड वाले नहीं, बल्कि अंबानी की बेटे की शादी में बैकग्राउंड डांसर वाले। तो इसमें सामने की तरफ आपको एक बड़ी सी शार्प ग्रिल मिलेगी जिसमें छोटा सा ford का लोगो है, जिसको आप लोग उखाड़ के फेंक दोगे, फिर उसकी जगह ये बड़ा सा लोगो लगवाओगे करोल बाग जाके। बाकी फ्रंट के day time running LED same आएंगे जैसे कि एवरेस्ट में आते हैं। अगर वो नहीं देखा है तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, जल्दी जाके देख लो, क्योंकि ताजमहल के बाद अगला अजूबा उसी को बनाएंगे। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो 18 इंच के टायर हैं। अब इंडियन मार्केट में कितना होगा वो आप लोग गेस करके बता देना। इस ये इसके पीछे का कार्गो एरिया, क्योंकि ऑब्वियसली पिकअप ट्रक है जिसको आप बिस्तर भी बना सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि रात में कुत्ता ना सोए यहाँ पे तो आप इसे ऐसे कवर भी कर सकते हैं। अब इसके टेल एरिया पे बड़ा सा रेंजर लिखा हुआ है ताकि आप कहीं नाम ना भूल जाओ। तो हीलेक्स की तरह ये भी 5 सीटर है और हीलेक्स की तरह इन्हें भी मिडिल क्लास वालों का काटना है, इसलिए आपको interior में मोस्टली हार्ड प्लास्टिक मिलेगा 40 लाख रुपए देके। अब इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का साइज तो नहीं पता, पर देखने में 8 इंच का लग रहा है। और ये इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि आपकी क्रश के सामने आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट से तो बड़ा ही है। एग्जैक्ट साइज तो यही लोग रिवील करेंगे, बट देखने में 12.5 इंच का लग रहा है, बट देखने में तो पूरा टीवी लग रहा है। अब ford को डर है कि इनकी दुकान वापस से बंद ना हो जाए इंडिया में, तो इसलिए इन्होंने डैशबोर्ड पे सॉफ्ट टच मटेरियल दिए हैं। अब ये इसका ऑटोमेटिक गियर शिफ्टर, क्योंकि ये 10 स्पीड ऑटोमेटिक के साथ आती है, और ऑब्वियसली ये 4 व्हील ड्राइव है, तो यहाँ पे 4 हाई, 2 हाई, 4 लो, और बाकी इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक है, वायरलेस चार्जर है, और क्या नहीं है अभी बताता हूँ क्या नहीं है। तो हाइलक्स की तरह इसमें भी सनरूफ नहीं आता। तो अब इसमें इंडिया में कौन सा इंजन स्पेक्स आ सकता है, तो इसमें 2 लीटर का डीजल या तो सिंगल टर्बो या ट्विन टर्बो के साथ आएगा, और पावर 180 से 210 बीएचपी की होगी, और टॉर्क 420 से 500 एनएम का, वो कॉन्फ़िगरेशन पे डिपेंड करता है। हालांकि इसकी कॉस्ट स्टार्ट होगी करीब 30 लाख रुपए एक्स शोरूम से। अब इसकी एग्जैक्ट launch date तो ford ने रिवील नहीं करी है, बट बहुत लोग बोल रहे हैं कि 1-2 महीने में लॉन्च हो जाएगा, बट ऐसा लगता नहीं है। बट अभी तो इसकी टेस्टिंग भी नहीं स्टार्ट हुई इंडियन रोड्स पे। तो भाई अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। बाय।